नमस्कार, मेरा नाम जानवी त्यागी है। मैं Narayana Public School की कक्षा बारह की छात्रा हूँ। आज मैं यहाँ प्रस्तुत हूँ कवि दुष्यंत कुमार की एक गज़ल की व्याख्या करने के लिए। सुनिएगा। कहाँ तो तय था चिरागा हर एक घर के लिए, कहाँ चिराग मयसर नहीं शहर के लिए। कवि कहते हैं कि आज़ादी के लिए हमारे देश में बहुत सारे सपने दिखाए गए थे यहाँ की जनता को, लेकिन अगर आज की वास्तविकता को हम देखेंगे तो यहाँ कोई भी किसी की भी खुशी पूरी नहीं हो रही है और किसी को भी कोई अधिकार नहीं मिल रहा है। यहाँ दरख्तों के साए में धूप लगती है, यहाँ दरख्तों के साए में धूप लगती है, यहाँ दरख्तों के साए में धूप लगती है, चलो यहाँ से चलें और उम्र भर के लिए। कवि कहते हैं कि जिन लोगों से उम्मीद है, जो यहाँ की सत्ता है, जो यहाँ की शासन व्यवस्था है, उनसे उम्मीद की गई है कि वो अधिकारों को दें, जनता तक उनके अधिकारों को पहुंचाएं, लेकिन किसी की भी मांग पूरी नहीं की जा रही है। इसलिए कवि कहते हैं कि इससे बेहतर होगा कि यहाँ से चला जाए। न हो कमीज़ तो घुटनों से पेट ढक लेंगे, न हो कमीज़ तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, न हो कमीज़ तो घुटनों से पेट ढक लेंगे, ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए। कवि कहते हैं यहाँ की जनता के लिए कि यहाँ की जनता भी शासक के अनुकूल है। अगर उनका कोई अधिकार नहीं मिल पा रहा, किसी अधिकार का हनन हो रहा है, तो वो लड़ने नहीं जाएंगे, बल्कि अगर वो गरीब हैं, उनको पहनने के लिए कपड़े नहीं हैं, तो वो अपने पैर सिकोड़ कर सो जाएंगे, पर अपने अधिकारों के लिए लड़ेंगे नहीं। वे मुतमईन है कि पत्थर पिघल नहीं सकता, वे मुतमईन है कि पत्थर पिघल नहीं सकता, वे मुतमईन है कि पत्थर पिघल नहीं सकता, मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए। कवि कहती है, कहते हैं कि यहाँ की जो जनता है उन्होंने मान लिया है कि पत्थर दिल रूपी जो शासन व्यवस्था है वो कभी नहीं बदल सकती, लेकिन कवि कहते हैं कि मेरा विश्वास है अगर लोग अपने अधिकारों के लिए लड़ेंगे तो शासन व्यवस्था में बदलाव ज़रूर आएगा। खुदा नहीं न सही आदमी का ख्वाब सही, खुदा नहीं न सही आदमी का ख्वाब सही, खुदा नहीं न सही आदमी का ख्वाब सही, कोई हंसी नज़ारा तो है नज़र के लिए। कवि कहते हैं कि हमारे देश में लोकतंत्र कायम है। ये कहा जाता है कि यहाँ सबको समता का अधिकार है, समानता का अधिकार है, लेकिन फिर भी किसी को कोई अधिकार नहीं दिया जा रहा। तो इसलिए कवि कहते हैं कि बेशक यहाँ खुदा ना हो, लेकिन लोगों की कल्पनाओं में खुदा हैं और लोग इसी में खुश हैं।
तेरा निज़ाम है सिल दे ज़बान शायर की, तेरा निज़ाम है सिल दे ज़बान शायर की, तेरा निज़ाम है सिल दे ज़बान शायर की, ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए। कवि यहाँ के सत्ता से कहना चाहते हैं, यहाँ के शासकों से कहना चाहते हैं कि उनके लिए आवश्यक है कि वो मुझे बोलने से रोकें, वो मुझ पर प्रतिबंध लगाएं, मेरी कविताओं को प्रतिबंधित करें। इसलिए क्योंकि अगर उनकी कवि की कविताओं से समाज में कुछ बदलाव आया तो उनकी शासन व्यवस्था पर भी उसका असर पड़ सकता है। मुझे सुनने के लिए बहुत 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 शुक्रिया आपका। मैं बस यही चाहूँगी कि सभी अपने अपने अधिकारों के लिए लड़ें। जो हमारे कवि ने इस गज़ल के माध्यम से संदेश देना चाहा है उसका पालन करें और कभी भी किसी के आगे झुकें ना, जो हमारे अधिकार हैं उनके लिए हमेशा लड़ते रहें। धन्यवाद।